नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सहरसा से सरायगढ़ के बीच चलने वाली डेमू पैसेंजर ट्रेन का विस्तार अब ललितग्राम तक कर दिया गया है। अब यह ट्रेन सहरसा से ललितग्राम के बीच चलेगी और इस ट्रेन का टाइम टेबल भी बदल दिया गया है, उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। लेकिन इस ट्रेन को सहरसा से फॉरबिसगंज तक चलाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। हो सकता है आने वाले दिनों में इस ट्रेन को फॉरबिसगंज तक भी एक्सटेंड कर दिया जाए। तो अब ये ट्रेन जो है वो 28 तारीख से इसका टाइम टेबल वो भी बदल दिया गया है। सहरसा और सरायगढ़ के बीच जो चलेगी ये ट्रेन, जिसका ट्रेन नंबर है ज़ीरो पचपन चौबीस और तेईस। अब यह ट्रेन सहरसा से पाँच बजे के बजाय दिन में दो बजकर पंद्रह मिनट पर ही खुलेगी और दो बजकर छत्तीस मिनट पर पचगछिया, दो बजकर पचपन मिनट पर गढ़ बरवाड़ी, तीन बजकर बारह बारह मिनट पर सुपौल, तीन बजकर बत्तीस मिनट पर थरबिटिया, तीन बजकर पचपन मिनट पर सरायगढ़ और इसके साथ ही चार बजे ये सरायगढ़ से खुलेगी, जो कि चार बजकर तेरह मिनट पर राघोपुर रुकते हुए ये ट्रेन पाँच बजकर तीस मिनट पर ललितग्राम पहुंचेगी। वापसी में ये जो ट्रेन है इसका टाइम टेबल कुछ यूँ रहने वाला है डेमू पैसेंजर ट्रेन का कि ललितग्राम से ये शाम में सात बजकर पच्चीस मिनट पर खुलकर सात सैंतालीस में राघोपुर, आठ बजकर तीस मिनट पर सरायगढ़ और आठ पैंतीस में सरायगढ़ से खुलकर आठ पचपन में थरबिटिया और नौ बजकर तेरह मिनट पर सुपौल और नौ बजकर तैंतीस मिनट पर गढ़ बरवाड़ी, नौ बजकर चालीस मिनट पर पंचगछिया रुकते हुए दस बजकर पैंतालीस मिनट पर ये ट्रेन सहरसा पहुंचा देगी। तो ये तो रही एक खुशखबरी। और दूसरी जो खुशखबरी है वो यही है कि राज्य रानी एक्सप्रेस का एक्सटेंशन सरायगढ़ तक हो चुका है और सरायगढ़ से अब ये ट्रेन पटना के बीच चलेगी, जो कि सप्ताह में पाँच दिन चलेगी। तो ये थी कुछ अपडेट जो मैंने आप सभी को बताया। बाकी आपको ये जानकारी कैसी लगी, आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताते रहिए, अपनी राय देते रहिए। क्या इस ट्रेन को फॉरबिसगंज तक एक्सटेंड करना चाहिए था या नहीं, ये भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए बिहार एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल।